कि शम्भूश एक पत्र जब तक वो आरा है निखलेश तब तक बच्चे ने पत्र लिखा है बड़ा पत्र बहुत बड़ा है ज्यादा बड़ा नहीं हो गया क्या पवार बेभाव महादेव रा मोहुल जिला सोलापूर कहीं बेठा है कहीं बेठे हो पवार बेभाव महादेव कहीं बेठे हो तहाति लाइएगा पवार बेभाव महादेव जो आपने इतना बड़ा पत्र लिखा है बबु कहीं वेठे हो पहादिला ही यह जान कहीं वेठे हो है पीछे कहीं आतिला यह क्या है आखरी मैं जर्ड प्लोज करें इस उसको दिखाएग टीवी बेदेट है पर कहा है पवार बेभाव महादेव जहां कहीं भी बेठे हो आपने जो पत्र लिखा है गुरुजी में सोलापुर आओ निखलेजी आई इकमाला देजाए यह दोनों भाईयों का बड़ा बहाव अच्छे कारेक पिलिए यह मातापिता के संस्कार है आपके जो आपको बहुत उन्नति की उल्ले कर जाएं पवार भेवव महादेव जिन्होंने पत्र में लिखा है गुरुजी में सोलापुर रामोहुल का रहने वाला हूँ मेरा मोबाइल नमबर यह है मैं बाबा का क्या वर्णन करूँ बेकिंग एक्जाम के लिए मैं यहां पर आया हूँ चत्रपती संभाजी नगर में पढ़ रहा हूँ बाबारा मई से यहां रह रहा हूँ बाबा से मैं आपकी कथा सुनकर बस यही प्राथना करता था एक बार आपका दर्शन और एक बार शिव कथा मिले और शिव की करपा से बाबा ने मेरी इतनी जल्दी सुन ली यह मुझे विश्वास नहीं होता इसलिए मैंने यह पत्र लिखता भरोसा दड़ता और वो भरोसा सहज नहीं है सरल नहीं है आप कता के पंडाल में बेठे हो बगवान से दिल की बात कह रहे हो जो कह रहे हो विश्वास मान कर भाबा से कह कर जाना भोले ना थे दया